गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, हम अपनी लास्ट क्लास में एक्सरसाइज 10.3 कर रहे थे। इसके हमने नाइन सम कर लिए थे। आज टेंथ देखो। By splitting the following figures into rectangle find their areas, the measures are given in centimetre. अब आपको ये क्वेश्चन नंबर टेंथ में फिगर दे रखी हैं, ये आपको क्लियर दिख रही होंगी, मैंने बना रखी हैं। इनको आपने रेक्टेंगल में स्प्लिट करना है, बदलना है और इनका एरिया निकालना है। और जो इनकी साइड्स दे रखी हैं ये किस में दे रखी हैं, सेंटीमीटर में। तो हम पहले इसकी फर्स्ट की बात करते हैं। अब देखो इसमें ये टू सेंटीमीटर दे रखी है, ये थ्री सेंटीमीटर दे रखी है, ये भी थ्री सेंटीमीटर की दे रखी है, ये टू टू सेंटीमीटर की, ये भी टू, ये थ्री, ये थ्री, ये टू। अब हम सबसे पहले क्या करते हैं, इसमें एक लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। देखो अब देखो इसके सामने बिल्कुल ड्रॉ की तो ये कितने की होगी, टू की, टू सेंटीमीटर की। और ये कितने की थी, थ्री सेंटीमीटर की थी। तो जब ये लाइन इतनी पूरी ये इसको कट कर रही है तो ये ऊपर वाला पोर्शन कितना हो गया, टू। देखो ये टू है, इसके सामने वाला भी टू का हो जाएगा और ये कितना रह जाएगा, वन। ठीक है, टू प्लस वन तभी थ्री हुआ ना। अब देखो ये टू, इसको हम नाम दे देते हैं ए बी सी डी। ठीक है, तो अब देखो यहाँ आपके मिस्टेक है, यहाँ टू दे रखे, यहाँ थ्री आएगा। अब सेम एज it is हम इसको भी कट कर देते हैं, यहाँ लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। अब देखो इसके सामने टू है तो ये भी कितनी होगी, टू की। ठीक है, और अब देखो इसको भी हम नाम दे देते हैं ई एफ जी एच। अब देखो ये थ्री थी, ये टू है तो ये भी क्या हो जाएगी, टू। और ये ऊपर वाला इसका पोर्शन कितना रह गया, वन सेंटीमीटर का। ठीक है, तो अब देखो ये थ्री प्लस टू फाइव, ये इसको भी अब हम अलग नाम दे देते हैं, इसको नाम दे देते हैं हम एल नाम दे दो इसको। अब देखो एल सी, इसको नाम दिया हमने, नहीं दे रखा, तो इसको हम दे देते हैं M, L C M G. एक रेक्टेंगल ये बन गई, ये क्या ऊपर वाली बन गई, स्क्वायर बन गई, टू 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 टू।
ए बी सी डी क्या बन गई? स्क्वायर बन गई। टू टू सेंटीमीटर की साइड्स हैं इसकी। अब देखो एल सी एम जी ये क्या बन गई? Rectangle. Three plus two five, तो टोटल एल सी कितनी होगी? फाइव, और जी एम कितनी होगी? फाइव, ठीक है। और ये एल जी वन है, सी एम वन है, ठीक है। तो अब देखो ये नी जो जी एच ई एफ ये भी क्या बन गई? स्क्वायर। अब इसका एरिया निकाल लेते हैं। पहले देखो ए बी सी डी का area, area of A B C D square है, तो क्या हो जाएगा स्क्वायर का area? A square side into side कितनी है? Two, two into two, four centimetre square. अब सेम एज it is इसका सेकंड वाले का निकाल लें, ई एफ जी एच का area of E F G H, इसका भी साइड इंटू साइड, और साइड कितनी है इसकी? टू टू सेंटीमीटर की। A square two into two, four centimetre square. अब, अब बीच वाले पोर्शन का देखो, इस वाले का L C M G, L C M G area इसका, ठीक है। तो ये कितना हो गया? ये एल सी कितनी है? Three plus two, L D plus D C, L D कितनी है? थ्री और डी सी टू, ये कितनी होगी? फाइव सेंटीमीटर की। As it is similarly G M कितनी होगी? जी एम फाइव सेंटीमीटर। कैसे देखो, G H plus H M two plus three, five centimetre. अब इसमें देखो, और एल जी सी एम दोनों कितनी है? वन सेंटीमीटर की। L G equal to C M one centimetre, ठीक है। तो अब इसका एरिया निकाल लेते हैं।
Area of L C M G. Rectangle है, रेक्टेंगल का एरिया क्या होता है? एल इंटू बी। तो इसकी एल कितनी है? टोटल फाइव, फाइव और बी वन, कितना आ गया? फाइव। ठीक है, अब तीनों का एरिया ऐड कर दो। Area of A B C D, area of E F G and area of L C M G का। Area of, sorry total area लिखो, total area, area of A B C D plus area of E F G H plus area of L C M G, तीनों का एरिया कंबाइन कर दो। Four plus four plus five कितना आ गया? थर्टीन सेंटीमीटर स्क्वायर, ये सेंटीमीटर स्क्वायर में, ठीक है। तो ये क्या आ गया? इस फिगर का एरिया आ जाएगा। अब नेक्स्ट देखो, अब इसमें क्या है, ये वन सेंटीमीटर है, ये भी वन है, सेम इसके पैरेलल एक लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। ये भी कितने सेंटीमीटर की हो जाएगी? वन सेंटीमीटर की। ये अब टोटल फोर है, तो ये इसके सामने ये कितनी हो जाएगी? थ्री सेंटीमीटर की, इतनी। और बाकी ये कितनी रह जाएगी? टोटल कितनी है? फोर, कितनी रहेगी ये? वन, ठीक है। और इसमें भी same as it is line draw कर लेते हैं, इसके पैरेलल ये भी वन आ गई, ठीक है। अब देखो ये कितनी है? फाइव, ये टोटल कितनी बन गई पूरी? फाइव, ठीक है। तो इसको भी हम नाम दे देते हैं A B C D E F G H L M, ठीक है। अब देखो इसमें पहले हम निकाल लेते हैं ए बी सी डी का एरिया। ये क्या अब रेक्टेंगल है, area of rectangle A B C D क्या होता है? Length into breadth, length 4 और ब्रेड्थ 3, 4 इंटू 3 कितना आ गया? 12 सेंटीमीटर स्क्वायर। अब देखो एज इट इज सिमिलरली किसका आ जाएगा? सॉरी ये गलत हो गया थोड़ा सा। लेंथ कितनी है? 3 दे रखी है, 3 और ब्रेड्थ कितनी दे रखी है? 1, तो ये कितना आ गया? 3 सेंटीमीटर स्क्वायर। अब similarly area of E F G H 1 और 3, L into B, 3 into 1 3 centimetre square. अब देखो ये नीचे वाली रह गई, अब ये क्या है? Rectangle C G M L, area of rectangle C G M L, इसमें क्या दे रखी है? 5 और 1, L into B, L 5 B 1, 5 centimetre square. अब तीनों का एरिया ऐड कर दो, total area, total area, area of A B C D plus E F G H plus C G M L, तीनों का एरिया ऐड कर देंगे। 3 प्लस 3 प्लस 5 कितना हो गया? 11 सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है, ये क्या आ गया दोनों का। अब एरिया निकाल लिया ना, तो इस तरह से ये क्वेश्चन होना था। अब देखो question number 11, how many tiles whose length and breadth are 15 centimetre and 5 centimetre respectively will be needed. अब कहता है इसकी क्या दे रखी है? 60 सेंटीमीटर एंड 45 सेंटीमीटर। एक पोर्शन है उस पर हमने क्या लगानी है? टाइल्स लगानी है, और टाइल्स की जो लेंथ और ब्रेड्थ है वो कितनी दे रखी है? 15 सेंटीमीटर और 5 सेंटीमीटर। तो जो इसका पोर ये इससे जो एरिया आएगा उस पर कितनी टाइल्स यूज होंगी, तो मतलब पहले हम इस रीजन से निकाल लेंगे एरिया, इस रीजन का एरिया। तो क्वेश्चन नंबर 11 देखो, How many tiles whose length, अब पहले लेंथ ऑफ टाइल्स लिख लेते हैं। लेंथ ऑफ टाइल कितनी है? 15 सेंटीमीटर और ब्रेड्थ 5 सेंटीमीटर। इसमें अब हम क्या निकालेंगे, पहले area of tile, length into breadth 15 into 5 कितना आ गया? 75 सेंटीमीटर स्क्वायर। अब हम जो रीजन दे रखा है जिसकी लेंथ और ब्रेड्थ क्या दे रखी है, देखो लेंथ ऑफ रेक्टेंगल कितनी है? 60 सेंटीमीटर और ब्रेड्थ 45 सेंटीमीटर। एरिया निकालने 60 into 45, that's mean L into B, ये आ जाएगा 2700 सेंटीमीटर स्क्वायर। देखो अब ये आ गया, हम क्या करेंगे, हमें क्या निकालनी है, कितनी सेंटीमीटर स्क्वायर पे, इतने सेंटीमीटर स्क्वायर पे टाइल्स। तो देखो tiles require for 75 centimetre square कितनी है, 1 टाइल। और हमें कितने सेंटीमीटर स्क्वायर पे निकालनी है, 2700 सेंटीमीटर स्क्वायर पे। तो हम क्या करेंगे, पहले रिक्वायरमेंट 1 सेंटीमीटर पे निकालते हैं। Tiles require for 1 centimetre square कितना आ जाएगा, 1/75 एज इट इज। अब हम क्या करें, tiles require for 2700 centimetre square, 1/75 into 2700, इसको कैंसिल आउट कर दो, ये कैंसिल आउट हो जाएगा 25 पे, 25 थ्री ज़ा 75, 25 वन ज़ा 25, 2 और ये कट होएगा 0 8, वन हंड्रेड एट पे। अब देखो, ये थ्री से फिर कट आउट हो जाता है। थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री सिक्स ज़ा एटीन। ये कितना आ गया? अब हमें टाइल्स कितनी चाहिए? थर्टी सिक्स टाइल्स। ठीक है? अब क्वेश्चन नंबर इस, इसका बी पार्ट आप खुद ट्राई करोगे। ठीक है? तो अब इस, आज अब ये हमारी एक्सरसाइज कंप्लीट हुई तो आप इसको अच्छे से ट्राई करेंगे। नेक्स्ट क्लास में हम इसके मिसलिनियस डिस्कस करेंगे। Thank you.